ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका। So now with the limited time left, अपने को ट्राई करना है कि ये लिमिटेड टाइम में कैसे दो बार रिवाइज कर सकते हैं। सो अप्रोक्सीमेटली से अगर आप दोनों ग्रुप दे रहे हो, then if I count for 40 days approx, then you have दो बार आपको रिवीजन करना पड़ेगा। Am I right? So time अपने पास लिमिटेड है, तो कैसे उस लिमिटेड टाइम को बेस्ट यूटिलाइज किया जाए। दूसरा, कुछ कुछ सब्जेक्ट्स में एक्स्ट्रा हॉलीडेज है, एग्जांपल ऑडिट है तो एक्स्ट्रा हॉलीडेज है, तो how are we going to use those holidays, वो भी आज से ही आपका प्लानिंग होना चाहिए, राइट? अब मैं बात करता हूं आप लोगों के साथ AFM की। AFM का रिवीजन स्ट्रेटेजी आज अपन डिस्कस कर रहे हैं। तो रिवीजन स्ट्रेटेजी के लिए सबसे पहले मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूं ये पीडीएफ। इस पीडीएफ में क्या-क्या है, एक्सपेक्टेड चैप्टर वाइज वेटेज जो मुझे लग रहा है कि एग्जाम्स में आएगा, तो मैं आप लोग को खाली एक हिंट दे देता हूं। तो ये देखो, मैंने ऐसा कुछ वेटेज बनाया एक्सपेक्टेड मार्क्स का, तो that is what I am going to share. PDF कहां से मिलेगा, डिस्क्रिप्शन पे एंड, uh, कमेंट बॉक्स पे टेलीग्राम चैनल है, वहां पे जाओ, वहां पे मिल जाएगा। दूसरा कि रिवीजन लेक्चर्स का क्या अपडेट है, मतलब मेरी तरफ से तो मैं अपडेट दूंगा ही, आप भी आपको क्या चाहिए वो आप लोग कमेंट में बता देना। तीसरा इंपॉर्टेंट मैंने ना कॉन्सेप्ट डाले हैं हर चैप्टर के जो मुझे लग रहा है कि आएंगे। तो से फॉर एग्जांपल अगर म्यूचुअल फंड है तो मुझे ये बार लग रहा है म्यूचुअल फंड में डिविडेंड इक्वलाइजेशन से रिलेटेड कोई, अ, क्वेश्चन आ सकता है, तो ऐसा मैंने डाला है। मेरा ये आप लोगों को ये एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे बताओ क्या आप लोगों को इसमें सुपर 50 चाहिए क्या? सुपर 30 नहीं हो पाएगा, सुपर 50 मेरे को बनाना पड़ेगा, बट that depends के आप लोग का क्या रिक्वायरमेंट है। So if you really need it please the comment box is open for you and comment में लिख देना that yes sir we need the super 50। अगर आप लोग ने, काफी लोगों ने लिखा, then in that case समझ लेना आपके पास वो पीडीएफ पहुंच जाएगा। एससीएमपी में मैंने बनाया था and it was a huge hit. SCMP में तो अपन ने लास्ट डे पे जो डाला था नवंबर 23 में, that was also huge hit. AFM में भी चाहिए रहेगा तो बताना, will will try my best to use my intuition. अब हाँ, तो ये बात हो गई एक अपने सुपर 50 की, if if you all want require. Now कैसे अपन लोग AFM को अप्रोक्सीमेटली 7 टू 8 डेज में करें, वो मैं यहां पे तुम लोग को स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं क्या बोल रहा हूं कि देखो इसको है ना डिवाइड कर दो इस सब्जेक्ट को। इस सब्जेक्ट को जब तुम लोग डिवाइड कर दोगे ना फेजेस में, it will become very easy, ठीक है। आइडियली मेरे फेज 1 में होता है valuation of security, mutual fund, portfolio management, but जब रिवीजन करना है तो मैंने क्या कर दिया है, उसमें मर्जर्स एंड एक्विजिशंस डाल दिया, because वो भी 10 मार्क का आता ही है। ये मेरा एक बहुत ऑब्जर्वेशन है। और मैंने दूसरा लिखा है take 2 days for every phase, 4 phase है तो 4 टू जार 8, 25 मार्क्स का एक फेज, 100 मार्क्स अपना अश्योर्ड हो गया।
Plus phase मैंने थोड़ा स्मार्टली उसको डिवाइड किया हुआ है फेज को, so you will understand that second phase में आ जाता है फिर वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज, जो नया चैप्टर है एडवांस्ड कैपिटल बजटिंग, डेरिवेटिव्स के साथ एक थियोरी चैप्टर डाला है सिक्योरिटाइजेशन, because securitisation के ऊपर एक क्वेश्चन 101% आना ही आना है। फिर मैंने डाला है forex, I R, I F M and I R R M को। So I F M, I R R M relatively smaller chapters, forex बड़ा चैप्टर है, इसको उसके साथ रखा है। एंड लास्ट में बिजनेस वैल्यूएशन एंड बाकी के जो थ्योरी चैप्टर्स है वो देखो, दो दिन के हिसाब से अगर ये आप लोग कंप्लीट करते जाओगे तो आराम से आपका पोर्शन अप्रोक्सीमेटली 8 डेज में हो सकता है। एंड उसके लिए मैंने यहाँ पे आवर्स भी बताया है कि कितना क्या आवर्स लगना चाहिए। मुझे लगता है mutual funds will come for 8 marks and the time to be devoted is 5 hours. देखो अब मैं इसमें आपको और एक स्ट्रेटेजी बताता हूँ। ओके, म्यूचुअल फंड्स, तो म्यूचुअल फंड्स जब आपको स्टार्ट करना है तो उससे रिलेटेड मैंने आप लोगों को रिवीजन लेक्चर्स भी डाल दिया। तो अब you mutual fund का अगर आप रिवीजन लेक्चर यहाँ पे देखोगे यूट्यूब पे, then in that case आपको दिखेगा कि वो 1 घंटे का रिवीजन लेक्चर है। सो 1 घंटे का रिवीजन लेक्चर, कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मूला सारे दिमाग में आ गए। 4 घंटा आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है प्रैक्टिस करने के लिए। मैं लिटरली बोल रहा हूँ प्रैक्टिस करने को मिलेगा। वैसे ही पोर्टफोलियो मैनेजमेंट यहाँ पे मैंने लिखा है 8 आवर्स। मेरा पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का रिवीजन लेक्चर है 1.5 आवर का, आपको और 6.5 घंटे मैं दे रहा हूँ प्रैक्टिस करने के लिए। अब कितना इफेक्टिवली आप पढ़ते हो ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है ये लास्ट के 35-40 डेज में, ठीक है ना। अब तो मतलब it's like do और डाई सिचुएशन है, I need not tell you. So easily easily you have to study to for 12 to 14 hours. मतलब करो जितना स्ट्रेच कर सकते हो अपने आप को, जितना कंफर्ट जोन को पुश कर सकते हो, this is the time. जितना नींद को एक लॉजिकली रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो, that's what you should do. मैं तुम लोगों को मेरा भी शेड्यूल बताऊँगा बाद में, if, if it is useful to you, you can use that as well. Mergers and acquisitions को 10 आवर्स है, वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटीज को 10 आवर्स है, तो ऐसे मैंने टाइम भी अलोकेट किया है सो that अपने को पता चले कितना टाइम देना है, and at the same time expected marks भी यहाँ पे लिखा है। अब आप लोग नोट करना बॉस, मुझे नहीं लग रहा है कि इंस्टीट्यूट कोई भी एक चैप्टर छोड़ने वाला है, तो प्लीज आप लोग भी छोड़ना नहीं है। अ, अभी जैसे फॉर एग्जांपल सिक्योरिटाइजेशन है, स्टार्टअप फाइनेंस है, ये सब थियोरी चैप्टर्स है, बट करके जाना है बराबर से। और मैं तो हर एक चैप्टर का रिवीजन वीडियो डाल ही रहा हूँ, ऑलमोस्ट आ ही चुके हैं मेजरली सब, तो मतलब there is no option for you other than doing it. By the way, subscribe कर ही लिया होगा आप लोग ने चैनल को, बेल आइकन नोटिफिकेशन का दबा के रखना सो that जो भी अपडेट्स आते जाए I you should get a idea of that. Okay, फिर बाद में एक क्वेश्चन आता है, सर एमसीक्यू के लिए अलग से कुछ करना है क्या? As of now no, if I get time तो, एंड तुम लोग का अगर सजेशन हुआ तो बताना मुझे, तो मैं बोर्ड ऑफ स्टडीज के जो आईसीएआई ऐप के ऊपर उसका जो है ना, अ, पूरा कंपाइलेशन का पीडीएफ तो मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल पे डाला है, अगर उसका वीडियो भी चाहिए तो मैं बना दूँगा, but then it depends on public demand. Public demand बोलेगा कमेंट में तो I use it, otherwise देखते हैं टाइम मिला तो will will see.
अब आ जाते हैं कुछ पॉइंट्स टू रिमेंबर के ऊपर। सबसे पहला ये रहा A, summary of every question. ध्यान से कोई भी क्वेश्चन होगा उसको पढ़ने का, उसका एक छोटा सा समरी बनाने का आपको एक स्टार्ट मिल जाएगा। यही स्ट्रैटेजी मैं एससीएमपी के लिए भी बोलता था, यहाँ पे भी फॉलो करो, it will be very very useful. Do not forget your roots, तो वो करना ही है। Answer the question in step by step manner, क्योंकि हर आंसर आपका फाइनल आंसर के साथ मैच होगा जरूरी नहीं है, तो स्टेप्स का मार्क्स चाहिए ना, तो प्रॉपर वर्किंग नोट्स बनाने का आदत रखने का। Understand the requirement of the question. कई बार होता है कि अपन लोग घाई घाई में समझ ही नहीं पाते कि क्वेश्चन पूछ क्या रहा है और अपन लोग अपने घाई में गलत आंसर लेके आते हैं, तो that should not happen. Requirement of the question को ध्यान से पढ़ लो। डेवलप राइटिंग हैबिट, छूट गया ना वो आदत मत प्लीज। देखो AFM में क्वेश्चंस देके दिखाए आएँगे, बट जब आप उसको सॉल्व करने जाओगे ना एग्जाम में, एक दो पॉइंट पे अटकोगे, जिसकी वजह से आगे का पूरा आपका मोमेंटम या कॉन्फिडेंस लूज हो जाएगा। That can be solve by writing. Magic book है, उसके जो मेन क्वेश्चंस है ना, जो हर चैप्टर के, उसके मैंने मास्टर सम्स दिए हुए, उतना एटलीस्ट सॉल्व कर लो, बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए। Refer magic book for point wise theory, ठीक है, थियोरी 25 मार्क आना ही आना है, तो क्यों छोड़ने का। फॉर्मूलाज अपने पास एक जगह पे आ जाएगा, बराबर से उसको रिवाइज करते रहना है। And last, write one AFM full test. पुराना कोई उठा के लिख लो, एमटीपी का लिख लो, जो करना है करो, बट करना ही है। जो चीज है, ये छह चीज में से एक भी चीज अपने को क्विट नहीं करनी है। मतलब मैं बोल रहा हूँ आपको, ये आपका एक चाहिए ना तो स्क्रीनशॉट बना लो, कहीं पे प्रिंट लेके लगा लो आपके उस पे, that will be it. Things to do on a daily basis now, next day का प्लान रेडी रखना है विदाउट फेल, ठीक है। बैकलॉग जितना कम हो उतना अच्छा, because अगर बैकलॉग होता है then in that case again it affects your confidence, so वो नहीं होना चाहिए। So backlog should be as low as possible. दो सब्जेक्ट को साथ में पढ़ो, बहुत ओवरबर्डन मत करो, तो एक सब्जेक्ट के साथ बोरिंग भी हो जाता है थोड़ा। Writing practice test, use kaizen approach, step by step. दो घंटा आज का टारगेट किया, कंप्लीट करो। दो घंटा कुछ टारगेट किया, कंप्लीट करो। थियोरी प्लस प्रैक्टिकल, चाय विद, यहाँ पे अपना चाय विद AFM आ चुका है, so use that and magic book को यूज करते रहो, that will be beneficial again. So that's how the system works. अब म्यूचुअल फंड, अब चैप्टर वाइज कौन सा कौन सा इंपॉर्टेंट है। म्यूचुअल फंड के लिए मुझे लग रहा है ये बार डिविडेंड रीइन्वेस्टमेंट एंड बोनस वाला, डिविडेंड इक्वलाइजेशन का टाइट पॉकेटिंग प्रोसेस थियोरी में आ सकता है, सो प्लीज इसको थियोरी के लिए करके जाना बराबर। आप लोगों को कुछ मेरे से चाहिए तो please let me know. Sharpe index model, systematic unsystematic risk वाला जो है शार्पे इंडेक्स का, वो पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग थोड़ा अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, बड़ा आ सकता है। इसको मैंने चाय विद AFM में भी डाला है, प्लीज बराबर से कर लेना। शार्पे ट्रेनर अल्फा के ऊपर एक टिपिकल क्वेश्चन वो लोग पूछ सकते हैं। Let's see, mergers, swap ratio based on weights, promoter and free float holding. तो अब वही मैं बोल रहा हूँ, सुपर 50 अगर इनकेस आता है तो उसमें क्वेश्चंस भी मैं ऐड कर दूँगा, सो that you know कि एग्जाम टाइम पे कौन से ये क्वेश्चंस करके जाने हैं।
सिक्योरिटी वैल्यूएशन में all points of convertible debentures ये एमसीक्यू पे आएगा ही आएगा बॉस, लिख के ले लो। वोलेटिलिटी वाला क्वेश्चन आ सकता है, बॉन्ड रिफंडिंग के ऊपर एक 8 से 10 मार्क का क्वेश्चन आ सकता है if they want to make a tricky paper. Advance capital budgeting नया है तो रिलेटिवली वो लोग पूछेंगे easy question from the module, so इस पे ज्यादा लोड नहीं लेना है अपने को। डेरिवेटिव्स है, I am sure आप लोग ने अब binomial hedging with index futures बराबर से कर लिया होगा। एक बार रियल ऑप्शंस में अबेंडनमेंट और ब्लैक स्कोल्स के ऊपर काफी फोकस है, प्लीज रिवीजन वीडियो देख लेना, will be बहुत अच्छा होगा आप लोगों के लिए। मैंने लिटरली सॉल्व करवाया ब्लैक एंड स्कोल्स मॉडल वहां पे। सिक्योरिटाइजेशन में सिक्योरिटाइजेशन इंस्ट्रूमेंट जैसे PTC pass to security, PTS वो वाले आ सकते हैं। फॉरेक्स में लीडिंग लैगिंग के ऊपर, करेंसी फ्यूचर्स के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। आईएफएम में नॉमिनल रियल कैश फ्लोज या जीडीआर वाला, करेंसी स्वैप या interest rate option in IRRM या then business valuation में ईवीए एमवीए वाला जो टिपिकल आता है, security analysis, risk management, startup and financial policy last में इसको रखना है, बट थियोरेटिकली इसको बराबर से कर लेना है। So I think this video will ensure that आप लोगों को क्या-क्या इंपॉर्टेंट करना है concept wise in every chapter पता होना चाहिए और इसी के सम्स बराबर से 101% करके जाना है। Please ensure that timelines follow कर रहे हो, एक भी चैप्टर ऑप्शन में छोड़ने की गलती मत करना। इस बार का अगर आपने एमटीपी देखा होगा you will know that how important it is to cover every chapter. Please ये कुछ जो बेसिक्स मैंने यहाँ पे बताया तुम लोग को, इसको फॉलो करो and ensure that it is being done on a regular basis. ठीक है, पॉइंट्स रिमेंबर आप लोगों को बता दिए। मैं आप लोगों को मेरा स्टडिंग शेड्यूल बता देता हूँ। I was a early riser because क्या है ना, रात के टाइम पे डिस्ट्रैक्शंस बहुत होते हैं। इंस्टाग्राम पे मैसेज आएगा किसी का, व्हाट्सएप पे कोई कुछ है, फैमिली भी कुछ ना कुछ बोल रही है। सुबह 5 बजे रामदेव बाबा के अलावा कोई नहीं जगता है, तो अपने को सुबह 5 बजे you know you have to get up. 5:30 is when you start. 5:30 से 9:30 नॉन स्टॉप अगर ये मोमेंटम पकड़ लिया ना, ये सबसे क्रूशियल टाइम है। 4 घंटा अगर अपन लोग ने यहाँ पे डाल दिया ना, मजा आ जाएगा, सीरियसली बोल रहा हूं मैं। सो 5:30 AM to 9:30 AM theory का रखो इधर, अगर आपको ऐसा, अ, यहाँ पे फ्रेश रहोगे, थ्योरी का रखो यहाँ पे टाइम, एंड then फिर 9:30 टू 10:30 अगेन कुछ ना कुछ टाइम पास, नहाना and everything, again come back at 10:30 to 1:30 पूरा का पूरा वापस। ठीक है, अब अगर आप नोट करोगे ना तो लंच के पहले मेरा इफेक्टिवली 7 आवर्स हो जाना चाहिए। तो आपको लंच करने में इतना सुकून मिलेगा ना, मतलब वो करेले की सब्जी भी आपको एकदम मीठी लगनी चालू हो जाएगी। कभी भी काम जो आपने सोचा है वो हो जाता है ना, तो लाइफ के आधे टेंशन दूर हो जाते हैं, है ना? कभी पढ़ना ही सात घंटा before lunch was always on my target बस कुछ भी हो जाए मेरे को सात घंटा कंप्लीट करना है लंच के पहले, प्रोवाइडेड लंच भी वन थर्टी तक कर लेना है। फिर 1:30 टू 2 लंच करेंगे, 2 टू 3 सो जाओ, बिकॉज अब माइंड टायर्ड हो चुका है, उसको रिचार्ज करने की जरूरत है। स्लीप डेफिनेटली वन आवर का स्लीप आफ्टरनून में एक स्टूडेंट को चाहिए ही चाहिए, प्रोवाइडेड सात घंटा उसने पढ़ लिया है लंच के पहले। तो लंच के बाद वो सुकून की नींद ले लेना तीन बजे के बाद। फिर बाद में टू टू थ्री आप सो जाएँगे, थ्री थर्टी को आप वापस स्टार्ट करेंगे, वापस से एक फोर आवर का स्ट्रेच खींचना पड़ेगा। तो ये आपका फोर आवर्स यहाँ पे आपको कैसे भी करके खींचना है। सेवन थर्टी टू एट में अभी देखो यहाँ पे आपको चाहिए ना, तो क्या कर सकते हो आप लोग कि थ्री थर्टी टू फाइव थर्टी पढ़ लो, five thirty to five forty five, बस इससे ज्यादा का ब्रेक मैं नहीं दूँगा फॉर स्नैक्स। Five forty five to eight forty five वापस से खींचो। सो यहाँ पे आपका टू आवर्स हो गया, यहाँ पे आपका थ्री आवर्स हो गया, तो ट्वेल्व आवर्स हो गया। 8:45 to 9:30 is when you will have lunch, uh, dinner, and 9:30 to 11:30 वापस 2 आवर्स। है दम ये करने का, नाम के आगे लग जाएगा सीए, लिख के गारंटी के साथ बोलता हूं, बोलो। 11:30 टू 12 के बीच में सोने को जाओ, 5:30 को उठो, तो 12 टू 5, तो इफेक्टिवली आपका 5 आवर्स, फाइव एंड हाफ आवर्स का नींद वहाँ पे हो रहा है। मैं आपको लंच के बाद एक घंटा सोने का और मौका दे रहा हूं, तो 6 टू 6.5 आवर्स का नींद हो रहा है। आने वाले एक महीने के लिए अगर अपन उतना कर सकते हैं मैनेज, अपन नाम के आगे सीए भी लगा सकते हैं। डिस्ट्रैक्शंस दूर, मोबाइल फोन डिस्ट्रैक्शन दूर, एक बार देखना है पूरे दिन में, दो बार मैक्सिमम बस। एक तो वो खाना खाते वक्त अभी थोड़ा बहुत देख लिया या व्हाटएवर रात के टाइम पे थोड़ा देख लिया, दैट्स इट. बस अगर रिवीजन वीडियो देखना है तो ठीक है, बट उसके साथ अगर स्क्रॉल करते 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 रील्स पे पहुँच गए तो, तो क्या ही बोलूं मैं। Anyways, time for me to say hasta la vista. Please follow करो इसको और मुझे बताओ कैसा चल रहा है तुम लोग का, and whether you are able to use all of this in a proper manner और नॉट. चलो, यस, uh, ये पीडीएफ मैं शेयर कर रहा हूं आप लोगों के साथ टेलीग्राम चैनल पे। एंड हास्ता ला विस्ता, कुछ और चाहिए आपको let me know. Take care, keep subscribe, मिलते हैं।